नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। आज फिर एक बार राजनीतिक हलचल के साथ मैं आपके समक्ष रूबरू कराता हूं बिहार के राजनीतिक हालात से। एक बार फिर नीतीश सरकार के एक मंत्री का इस्तीफा। जी हां, जब से नए गठबंधन के साथ नीतीश कुमार की सरकार बनी है तब से मंत्रियों का विकेट गिरना ये बहुत बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है। आज बहुत बड़ी खबर आ रही है कि कृषि मंत्री, बिहार सरकार के कृषि मंत्री sudhakar singh ने इस्तीफा दे दिया है अपने पद से। उन्होंने इस्तीफा जाकर के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के हाथ में सौंप दिया है, जिसके बारे में उनके पिताजी यानी कि आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष jagdanand singh ने पुष्टि भी किया है। लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा है कि अभी इस्तीफा स्वीकार किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, इस पर कोई विचार नहीं बनी है। ये जब भी तय होगा बता दिया जाएगा। अभी तक कहा जा रहा है कि इस्तीफा स्वीकार नहीं किया गया है। उन्होंने इस्तीफा जाकर के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के हाथ में सौंप दिया है। sudhakar singh उस समय विवादों में आए हुए थे, विवादित बयान देकर के वो चर्चा में आए हुए थे। सियासी गलियारे में काफी चर्चा हुई थी उनके बयान को लेकर के। वो अपने ही सरकार में व्याप्त भ्रष्टाचार को लेकर के मुखर हो गए थे और इस तरीके से बयान दिया था कि मेरे ही विभाग के पदाधिकारी जो हैं वो चोर हैं और चूंकि मैं इस विभाग का प्रमुख हूं तो मैं उनका सरगना हूं, सरदार हूं। sudhakar singh ने अपने ही विभाग के ऊपर इस तरीके से इतना बड़ा बयान दे करके काफी विवादों में घिर गए थे, चर्चाओं में आ गए थे, चारों तरफ सियासी हलचल मच गया था। मुख्यमंत्री के साथ कैबिनेट की बैठक में भी वो बैठे हुए थे और मुख्यमंत्री ने इसकी शिकायत उनसे की और वो कैबिनेट की बैठक से उठ करके बैरंग वापस चले गए थे। और आज फिर sudhakar singh ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। sudhakar singh का भी बयान आया हुआ है। उन्होंने कहा है कि समस्या तो आप जानते ही हैं कि समस्या क्या है, यानी कि उनका इशारा है कि सरकार में क्या समस्या है, कहां समस्या है, मेरे डिपार्टमेंट में जिसका मैं मंत्री था उसमें क्या समस्या है, ये तो आप लोग जान ही चुके हैं। अब हम लोग समाधान के विषय में विचार करें, समाधान के लिए हम लोग सोचें, उस पर अपना बल लगाएं और समाधान के तरफ जैसे ही मैं आगे बढ़ूंगा आप लोगों को जरूर बताऊंगा। मीडिया के सवाल पर sudhakar singh ने इस तरीके से अपना जवाब दिया कि समस्या आप सभी लोग जानते हैं, सर्वविदित है, समाधान के अब चक्कर में लगते हैं। समाधान के लिए जैसे ही हम पहल करेंगे, जैसे ही कुछ हमारे हाथ लगेगा समाधान के लिए, आप लोगों तक जरूर मैं बताऊंगा, आप लोग उससे जरूर अवगत होंगे।
लेकिन sudhakar singh जो है हमेशा से ही उग्र तेवर के व्यक्ति माने जाते हैं। 2010 में अपने पिताजी से बगावत करके sudhakar singh अपने पिताजी से विरुद्ध, उनके jagdanand singh के विरुद्ध वो बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़े थे, लेकिन उस समय उनको हार मिली थी और फिर उन्होंने आरजेडी की टिकट से रामगढ़ पे कब्जा किया। रामगढ़ में वो विधायक बने, कैमूर के रामगढ़ से वो विधायक हैं और फिर उनको सरकार में आरजेडी के तरफ से कृषि मंत्री बनाया गया और आज sudhakar singh ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इससे पहले कानून मंत्री कुमार कार्तिकेय ने भी विवादों में घिर करके अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। तो ऐसे में चर्चा है वर्तमान सरकार को लेकर के, नए गठबंधन के साथ जब से नीतीश जी की सरकार बनी है तब से ऐसा क्या कुछ हो रहा है कि उनके मंत्री जो हैं अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं। कुमार कार्तिकेय के ऊपर हत्या का आरोप था, जिसको लेकर के विपक्ष ने हंगामा खड़ा करना शुरू किया, आरोप प्रत्यारोप होना शुरू हुआ और कुमार कार्तिकेय को इस्तीफा देना पड़ा अपने पद से। और आज sudhakar singh ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि sudhakar singh के ऊपर भी 2013-14 में चावल घोटाले का एक आरोप है। कहा जाता है कि sudhakar singh ने चावल सरकार के गोदाम में जमा नहीं किया, वो अपने पास ही चावल रख लिए, जिसका आरोप उनके ऊपर लगा था। मामला रामगढ़ में दर्ज कराया गया था और आज भी प्रथम न्यायालय में ये मामला लंबित है। sudhakar singh के ऊपर भी चावल घोटाला का मामला है। तो नीतीश कुमार के ऊपर सवाल खड़ा हो रहा है, नीतीश सरकार के ऊपर सवाल खड़ा हो रहा है कि ऐसे लोगों को पहले उन्होंने मंत्री पद दिया, फिर आज उनके मंत्री जो हैं अपने पद से जा रहे हैं, पद से हटाए जा रहे हैं या खुद ही इस्तीफा दे रहे हैं। क्या कारण हो सकता है? sudhakar singh का तेवर हमेशा ही बागी रहा है, वो हमेशा बगावत के लिए जाने जाते हैं, अपने बयानों के लिए हमेशा ही वो चर्चा में रहे हैं, हमेशा ही वो विवादित बयान देते रहते हैं। अपने ही डिपार्टमेंट, अपने ही सरकार के साथ इस तरीके से आंदोलनकारी मूड में आना, मुखर होना और उसके ऊपर आरोप लगाना, ये बड़ा सवाल कर, खड़ा करता है। हालांकि ये अच्छी बात भी मानी जाएगी, उनकी ईमानदारी भी मानी जाएगी कि उन्होंने पक्षपात नहीं किया। जिस सरकार में वो मंत्री हैं उसी सरकार की कार्यशैली पर, भ्रष्टाचार पर इस तरीके का आरोप लगाना ये बहुत बड़ी बात है, ये मादा वाली बात है।
sudhakar singh ने ऐसा किया, लेकिन वो अब किस तरीके से इसको साबित करेंगे, जिस तरीके का उनका बयान आ रहा है, वो कह रहे हैं कि समस्या तो आप सब जानते हैं, अब समाधान के तरफ चलते हैं, समाधान के लिए पहल करते हैं। वो किस तरीके से इस समस्या का समाधान करते हैं, इसका हम इंतजार करते हैं। लेकिन एक सवाल के साथ कि आखिर नए गठबंधन के साथ बिहार की वर्तमान सरकार के साथ ये क्या हो रहा है, उनके मंत्रियों का लगातार विकेट क्यों गिर रहा है, यह चिंतनीय विषय है नीतीश कुमार के लिए। अगर ऐसा जारी रहा तो आगे बहुत कुछ हो सकता है, समझने वाली बात है। तो आगे हम लोग इंतजार करते हैं, आप भी इंतजार कीजिए, आगे जो कुछ भी होगा उसको लेकर के आपके समक्ष हम जरूर आएंगे। deswanews देखते रहिए, अच्छा लगे तो अपना सुझाव देना नहीं भूलिए। नमस्कार।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।